आप सभी का स्वागत है मेरा सेकंड ब्लॉक्स में तो आप लोग उने मेरा पहला देखा देशा था आप सभी ने बहुत प्यार दिया अब आपको मैं आज सेकंड ब्लॉक्स में लेकर रहा हूं नहर के किनारे गुमाने के लिए वहीं पर एक चोटा सब खंडेर भी है जिसे अब वहीं मैं गुमाँगा क्यों है कपका है यह भी आप सबको बताऊंगा तो आप लोग बने रही है ज़िए अच्छा मॉसम हो रखा आए कानफूर में आप देख सकते हैं तो पूरा पीछे बादल आई हुए हैं अभी बारिस भी थी तो मैंने अच्छा मॉसन देखकर स अभी जहां पर आएं वहीं पर यह देखिए पीछे मेरे जो दिख रहा है आपको खंडेर दिख रहा है अभी वहीं आपको गुमाने लिए वह अंग्रेज के टाइम को बने हुआ है अंग्रेज जब यहां थे उनका सासन था इस जगह पर तब वहां पर इन्होंने एक तो नह सब्सक्राइब को जरूर बताता कि क्या था वैसे यहां पर बस कुछी पोल्स खड़े हैं और चट पड़ी है तो पानी से बचने के लिए मेरे भी काफी है आप देख सकते हैं पीछे बारिस हो रही है अभी जार तेज नहीं है पर हां मैं भी जाओंगा तक जाओंगा तो आपको लिए चलूँगा तो दो तक आपको देख बने रही हो मेरे साथ चलता है खंड आयर देख देख लिए जी जंदगी हम चिप चिपाए हम नहा है आया हम नहा है कि दोस्तों यहां की नहर के नाम से जानता है पर इदर यह 12 सुरुई पढ़ जाता तो इसे 12 सुरु हे नहर भी बोलता है वह जो आपको सामने बिल्डिंग्स देख रहे हैं वह आई टी कानपुर के विल्डिंग्स और अभी हम लोग चलते हैं खंडायर की तरह बहुत पुराना पेड़ है सायद मेरी पैदा होने से भी जादा पुराना जै माता दे पहुंच गया यह पुराने बूद बंगला के पास कि मुझे पता नहीं थे क्या है यह देख सकते हैं सामने से कही सा दिख रहा है खंडायर इसका फ्रंट के था जो यहां पर चौकियों करती थी पूरी तरीके से तूट चुकी है आई यह चलिए दिखाते हैं आपको अंदर से अपलों को अभी मैं दिखाता हूं अभी मैं कि यह मैं आ चुका हूं खंडायर के पास आप लोग देख सकते हैं पीछे पूरा टूटा हुआ है काफी पराना है तो जब आजादी के पहले का बना हुआ है और इसमें जो अंदर कर नजारा है वह आप देख सकते हैं काफी कुछ जगह जगह कुछ लोगों ने कुछ आप लोग इसकी जो चाहता है वह पूरी प्रिकेस टूट चुकी है इसमें एक यह च्छेद है कई सारे च्छेद हाई किसी ने एक के उपर से हीटा निकाल लिया और उपर से काफी कभी गिर सकता थे हाना सेफ नहीं है उतना अब कम ही लोग आते हैं मैं तो आप लोगों को यह वीडियो दिखाने आगया हूं मैं इतना सेफ बिलकुर भी नहीं है क्योंकि यहां कोई जल्दी आता भी नहीं है और इतना सुरच्छित भी नहीं है बाकि आपको मैं दूसरा गेट दिखाता हूं यह देख सकते हैं इसका जो अंदर का पॉर्चर है यह दिखाता है अं अंदर का यह रहा हूं वह टूट चुका है उपर देखिए च्छातत साब गायब हो चुकी है कुछ नहीं बाकि रह गया है और यह हमारे पेड महाराज नहीं पूरा कज्जा कर ली आपके कईता नहीं अंग्रेज चले गए अब मेरा कज्जा है तो यह काफी पावर्फुल पावर देखिये ऐक चोटासा कबंतर बैठा सायद आप लोंके दिखजिए उड़ गया नहीं डिख़ागा के और मैं यह आऊंग गरे में बदलबासी कर रहे हो तो अधि हम चलते है और देखिए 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 आहा तो यह रहा इसके प्रकार से सारे ब्लॉक्स बने हुए है इसमें भी च्छत वगएर टूट रखी है इसकी बीच्छत गाया बहुत गई है सब नीचे आकर गिर गई है टूट चुकी है तो पूरे जर्जर है यहांना बहुत खिस डेंजर है कभी भी कोई बेंग गिर सकती है अब दिखा इसलिए अब ले चलते हैं हम आपको पुराना कुणा दिखाना यह देख लीजिए आपको यह रहा आपका पुराना कुणा यह बहुत पुराना कुणा है सायद इस लाके का सबसे पुराना कुणा है और यहां पर आज भी लोग जो मतलब की साधियों में कुणा वगरा किय पर काफी कुछ है अपर काफी सांदार बना रखे तो अगर कोई गिर जाता है तो उसे ज्यादा नहीं पर हाँ अच्छी गासी चोंट लग सकती है आपको कैसा लगा यह सब देखकर आप लोग कमेंट्स कर सकते हैं और कमेंट्स मताईए कि कैसा रा मेरा व्लॉग क्योंकि यह मेरा सेकेंड व्लॉग है तो मैं अभी नया हूँ अगर कुछ गलती हो गई हो तो माप करना और आप जो पीछे करना जारा मेरे देख रहे होंगा वह है आएटी कानपूर और इधर जो पढ़ता है मक्सूदाबाद के बीच में खड़ा हूँ यह पंकी नहर के आस पर ही हूँ जो मेरे पीछे आप देख सकते हैं नहर है और इस पंकी नहर पर एक पावर प्लांट भी है अभी पावर प्लांट बन रहा है कभी मुका मिला तो भी मैं आपको गुमाऊंगा वीडियो में कुछि मेरा काम ही है कानपूर आपको वीजट कराना इसे साथ थाइंक यू और अग्याया वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा लाइक कर दिजिएगा कर दिजिएगा थाइंक झाल झाल झाल